नमस्कार, next9news देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ प्रज्ञा सिंह। दिल्ली के मुख्यमंत्री और आम आदमी पार्टी के मुखिया arvind kejriwal ने दिल्ली के रामलीला मैदान पर Maha rally को संबोधित किया। केंद्र के अध्यादेश के खिलाफ बुलाई गई Maha rally में केजरीवाल ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर जमकर हमला बोला। क्या कुछ कहते हुए arvind kejriwal नजर आ रहे हैं pm modi को लेकर, आप भी जरा सुनिए।
supreme court की 5 जजों की संविधान पीठ ने दिया, उस हक को छीनने का काम किया है। और आज ये सारे लोग इस इतिहास के गवाह बन रहे हैं कि छल से, कपट से, बेईमानी से केंद्र सरकार ने दिल्ली के लोगों का हक छीना। और उस बात को आगे बढ़ाने के लिए जोरदार तालियों से स्वागत करिए दिल्ली के कैबिनेट मंत्री गोपाल राय जी का, जो आपके बीच में अब अपनी बात रखेंगे। गोपाल राय जी।
गर्मी बहुत है, लेकिन जिस तरह से दिल्ली के हकों पर, दिल्ली के लोगों के अधिकार पर सरेआम डकैती डालने की अध्यादेश के माध्यम से कोशिश हो रही है, अपने अंदर के आक्रोश, अपने अंदर के गुस्सा को इतना बढ़ाओ कि बाहर की गर्मी आपके गर्मी से ठंडी पड़ जाए। इतनी आक्रोश और इतनी गुस्से की जरूरत है इस लड़ाई को लड़ने के लिए। आज के इस Maha rally में arvind kejriwal के आह्वान पर जितने मां भारती के बेटे बेटियां बैठे हैं, खड़े हैं, चारों तरफ आगे पीछे, एक बार मैं चाहूंगा कि मां भारती के सम्मान में दोनों हाथ, हम सारे लोग जितने बेटे बेटियां हैं सबका हाथ ऊपर उठना चाहिए। आजू बाजू चारों तरफ जितने मां भारती के बेटे बेटियां हैं, आगे पीछे जितने लोगों तक आवाज जा रही है और जिनके पास हाथ है, दोनों हाथ उठा करके मुट्ठियां बांधो और पूरी ताकत से बोलेंगे, भारत माता की, भारत माता की, इनकलाब, इनकलाब, वंदे वंदे। काला अध्यादेश वापस लो, काला अध्यादेश वापस लो। अरे मोदी जी की गुंडागर्दी, अरे मोदी जी की तानाशाही, अरे लोकतंत्र में हिटलर शाही।
साथियों, आप सबको यह बात पता है, दिल्ली हमारे देश की राजधानी है। पूरे देश के अंदर जब भी कोई संकट पैदा होता है तो पूरा देश दिल्ली की तरफ देखता है। लेकिन दिल्ली के अंदर आज केंद्र सरकार ने supreme court के 5 सदस्यीय संविधान पीठ के फैसले का अवमानना करते हुए, supreme court के फैसले का अपमान करते हुए, supreme court के फैसले का निरादर करते हुए, चोर दरवाजे से रात के अंधेरे में सत्ता के दम पर, तानाशाही के दम पर अध्यादेश, काला अध्यादेश।
तो देखा आपने किस तरह से pm modi पर जमकर निशाना साधते हुए नजर आए arvind kejriwal। arvind kejriwal ने साफ तौर पर कहा कि देश को एक अहंकारी तानाशाह को हटाने के लिए इकट्ठा हुए हैं। इस दौरान केजरीवाल ने मनीष सिसोदिया को लेकर भी pm modi पर निशाना साधा। आपको बता दें कि अब इस मामले में लगातार arvind kejriwal कई मुद्दों पर खुलकर बात करते हुए नजर आ रहे हैं और जिस तरह से केंद्र सरकार की तरफ से नए अध्यादेश को पारित कर दिया गया है, इसे लेकर supreme court के फैसले पर भी arvind kejriwal ने सहमति जताई और साथ ये भी कहा कि इस अध्यादेश को arvind kejriwal खारिज करवाकर ही रहेंगे। अब ऐसे में देखना ये काफी ज्यादा दिलचस्प होगा कि आज जो दिल्ली के रामलीला मैदान से मुख्यमंत्री arvind kejriwal ने हुंकार भरी है, क्या वाकई में केंद्र द्वारा पारित किया गया यह अध्यादेश खारिज होता हुआ नजर आएगा। फिलहाल के लिए इस खास रिपोर्ट में इतना ही। ऐसी ही तमाम अपडेट के लिए आप देखते रहें next9news।